I think the girls with their nails done now. Girls with their
So finally आ चुकी है मेरे पास नॉइस की तरफ से Noise ColorFit Icon 2। So यार Noise ColorFit Icon आई थी, उसी का ये अपग्रेड वर्जन है आइकन 2। तो यार इस वॉच के अंदर आपको ब्लूटूथ कॉलिंग देखने को मिल जाता है अंडर 2500। तो चलिए फटाफट कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं बॉक्स में और क्या क्या कंटेंट देखने को मिलता है हमें और कैसी दिखने में लगती है वॉच, कैसी है इसकी बिल्ड क्वालिटी, कैसे वर्क करते हैं इसके सेंसर्स, सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। Hello everyone, my name is Asif, welcome back to my YouTube channel. तो यार आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो बात करूँ इस बॉक्स के बारे में तो इसके ऊपर आपको वॉच की प्रिंटिंग देखने को मिल जाती है एंड वहीं नीचे आपको ColorFit Icon 2 लिखा हुआ देखने को मिलता है। बॉक्स के बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स लिखे हुए आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको 1.8 इंच की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है इस वॉच के अंदर। एंड इसके अलावा यहाँ पर आपको वॉइस असिस्टेंट देखने को मिल जाता है, इन बिल्ड गेम का भी ऑप्शन मिलता है। तो बाकी चीज़ों के बारे में आगे हम बात करेंगे, तो चलिए फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। बॉक्स के अंदर सबसे ऊपर आपको एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है जो आपको नॉइज़ की तरफ से मिल जाता है। इसके अलावा कुछ आपको नॉइज़ के स्टिकर्स देखने को मिल जाते हैं और साथ ही आपको मिल जाता है एक पोको पिन चार्जिंग केबल जिसके साथ इस वॉच को आप चार्ज कर सकते हो एंड इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। एंड इसी के साथ आपको मिलता है एक यूज़र मैनुअल जिसको रीड करके इस वॉच को आप ऑपरेट कर सकते हो। और ऑफकोर्स साथ में आती है वॉच जिसके अंदर आपको मेटेलिक बॉडी देखने को मिल जाता है। बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट का यूज़ किया गया है। अगर मैं बात करूँ इस वॉच के बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो इस वॉच के अंदर आपको मेटेलिक फ्रेम देखने को मिल जाता है एंड वहीं बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट का यूज़ किया गया है। स्ट्रैप्स की बात करूं तो इस वॉच के अंदर आपको 22 mm का स्ट्रैप्स प्रोवाइड किया गया है। स्ट्रैप्स की क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। इस वॉच को पहनने के बाद आपको कोई भी ऐसी इचिंग की प्रॉब्लम नहीं होती है। एंड वहीं साइड में आपको एक बटन प्रोवाइड किया गया है जिसको प्रेस करके आप बैक जा सकते हो। और साथ ही साथ इसके अंदर आपको इनबिल्ट स्पीकर एंड माइक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसके थ्रू इसके अंदर आप कॉलिंग का फीचर्स यूज़ कर सकते हो। अब फटाफट बात कर लेते हैं इस वॉच के फीचर्स के बारे में। तो इसके अंदर आपको 1.8 इंच की डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है। टीएफटी डिस्प्ले यूज़ किया गया इस वॉच के अंदर, मतलब आउटडोर में अगर इस वॉच को यूज़ करते हो आप तो ठीक ठाक क्वालिटी आपको मिल जाती है विजिबिलिटी के मामले में। एंड इसी के साथ साथ इस वॉच के अंदर आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का भी फीचर्स प्रोवाइड किया गया है। एंड इसके अलावा इस वॉच के अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है। तो इस वॉच के हेल्थ ट्रैकिंग की बात करूं तो इसके अंदर आपको S P O two, heart rate, sleep monitor and breath monitor जैसे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। एंड इसी के साथ साथ यहाँ पर आपको 60 स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किया गया है इस वॉच के अंदर। डेली लाइफ में जितने भी यूजेबल स्पोर्ट्स मोड है वो सारे इसके अंदर आपको प्रोवाइड किया गया है।
एंड वाटर रेटिंग की बात करूँ तो इस वॉच के अंदर आपको IP67 की रेटिंग प्रोवाइड की जाती है। यूजुअली ब्लूटूथ कॉलिंग वाली वॉच के साथ आपको IP67 ही देखने को मिलती है, बट अगर IP68 होता तो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाता। एंड साथ ही साथ इस वॉच के अंदर आपको दो इनबिल्ट गेम का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसको खेल के अपना टाइम पास आप कर सकते हो। बैटरी लाइफ की बात करूँ तो इस वॉच के अंदर आपको सिक्स टू सेवन डेज़ का बैटरी बैकअप प्रोवाइड किया गया कंपनी की तरफ से। बट यार मेरे अकॉर्डिंग इस वॉच को अगर आप यूज़ करते हो नॉर्मली तो इसके अंदर आपको चार से पाँच दिन का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। सेटअप एंड एप्लीकेशन की बात करूँ तो इसके अंदर आपको Noise ColorFit track application को इंस्टॉल करना होगा, देन उसके साथ इस वॉच को आप पेयर कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा ईजी प्रोसेस है, इसको आप सेटअप कर सकते हो। और साथ ही साथ बात करूँ इस वॉच के बेसिक फीचर्स के बारे में तो इस वॉच के अंदर आपको music control, camera control, weather forecast, stop watch and alarm का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है। सो, अब बात कर लेते हैं इस वॉच के यूआई के बारे में। तो सबसे पहले आपको ऊपर से स्वाइप करते ही नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है एंड वहीं नीचे स्वाइप करते ही आपको सेटिंग का कुछ शॉर्टकट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको डी एन डी मोड देखने को मिलता है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको brightness, find my phone, setting and flash light का ऑप्शन देखने को मिलता है एंड इसी के साथ साथ यहाँ पर आपको साइलेंट का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। सेटिंग की बात करूँ तो सेटिंग के अंदर भी आपको काफ़ी सारे फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप इन सबको एनेबल और डिसेबल कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पर वॉच फेस चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, देन उसके नीचे आपको वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको ब्राइटनेस का भी ऑप्शन मिल जाता है एंड इसी के साथ साथ यहाँ पर आपको about, power off, reset and restart का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। राइट से स्वाइप करने पर आप मेन मेन्यू में चले जाते हो, जहाँ पर आपको वॉच के सारे फीचर्स शो हो जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको health tracking, sports mode, messages and music control, camera control, ये सारे फीचर्स यहाँ पर आपको शो हो जाते हैं। एंड वहीं लेफ्ट से स्वाइप करने पर आपको कुछ शॉर्टकट देखने को मिलते हैं, जहाँ पर आपको आपकी एक्टिविटी शो हो जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको sleep mode, heart rate and S P O two, इसी के साथ यहाँ पर आपको वेदर फोरकास्ट भी देखने को मिल जाता है। तो इस वॉच की जो यू आई काफ़ी बेहतर वर्क कर रही है, कहीं पर आपको लैग का इशू देखने को नहीं मिलता है। बेसिकली आपको नॉइज़ की सारी वॉचेज़ में लैग का इशू देखने को मिलता है, बट इस वॉच के अंदर आपको ऐसी कोई दिक्कत फेस करने को नहीं मिलेगी। तो अब कॉलिंग टेस्ट भी कर लेते हैं इस वॉच के अंदर और देखते हैं कैसी है इस वॉच की कॉलिंग क्वालिटी। हेलो,
हेलो, आवाज़ आ रही है?
हाँ आ रही आवाज़। अच्छा, मैं पूछ रहा था मेरी आवाज़ कैसी आ रही है?
बिल्कुल सही आ रही है।
अच्छा, मैं ना वो वॉच की टेस्टिंग कर रहा था एक्चुअली। मेरे पास एक वॉच आई थी ना अभी नॉइज़ कलर फिट की, सो उसी की मैं टेस्टिंग कर रहा था और देख रहा था कॉलिंग क्वालिटी कैसी है। तो मतलब आवाज़ मेरी कैसी आ रही है, जैसे फ़ोन से आती है वैसी आ रही है?
वैसे आ रही है, बिल्कुल क्लियर आ रही है।
चल ठीक है, यही पूछ रहा था मैं, करता हूँ तुमसे बाद में बात, ठीक है?
ठीक है, ओके।
Okay bye. तो आपको अंदाज़ा मिल गया होगा कि कैसी इस वॉच की कॉलिंग क्वालिटी। मुझे तो ठीक ठाक लगी इसकी कॉलिंग क्वालिटी, बाकी आप खुद भी जज कर सकते हो। तो अब फटाफट इस वॉच की एक्यूरेसी भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या रीडिंग प्रोवाइड कर रही है हमें वॉच हार्ट रेट का।
सो वॉच की हमारी फाइनल रीडिंग आ चुकी है तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों ही जगहों पर आपको लगभग सेम रीडिंग शो हो रही है तो इसके अंदर आपको ठीक ठाक एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है। सो अब फटाफट एस पी ओ टू भी हम चेक कर लेते हैं इस वॉच के अंदर और देखते हैं क्या रीडिंग प्रोवाइड करती है मैं वॉच एस पी ओ टू का। सो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको एस पी ओ टू की रीडिंग भी आ चुकी है, दोनों जगहों पर आपको लगभग सेम सेम रीडिंग शो हो रही है। सर एस पी ओ टू की रीडिंग आपको काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट शो करती है वॉच। सो ओवरऑल एक्यूरेसी के मामले में इस वॉच के अंदर आपको 80 टू 85 परसेंट की एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है। तो अब फटाफट इस वॉच का हम सरफेस टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या ये वॉच हमें टेबल का कोई रीडिंग देती है या नहीं। तो जैसा कि आपने यहाँ पर देखा, वॉच आपको कोई भी रीडिंग नहीं देती है। वॉच आपको वार्न करती है wear the watch properly and try again. So एक बार हम सरफेस का एस पी ओ टू भी चेक कर लेते हैं। सो यहाँ पर भी आपको कोई रीडिंग नहीं देती है वॉच, मतलब इस वॉच के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया सेंसर प्रोवाइड किया गया है। सो फाइनली बात कर लेते हैं इस वॉच के कंक्लूजन के बारे में। ये वॉच आपको लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, तो यार इस चीज़ को आप खुद भी डिसाइड कर सकते हो, क्योंकि मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को टेस्ट करके दिखा दी है, चाहे वो कॉलिंग टेस्ट हो या फिर इस वॉच की एक्यूरेसी की बात हो या फिर इस वॉच के सेंसर की बात करें, तो सारी चीज़ें मैंने आपको टेस्ट करके दिखा दी है। सेंसर भी काफ़ी ठीक ठाक काम करते हैं इस वॉच के अंदर, जैसा कि मैंने आप लोगों को दिखा भी दिया है। अंडर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर्स मिल जाता है। ब्लूटूथ कॉलिंग होने के साथ साथ इसके अंदर आपको 60 स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर्स मिलता है इस वॉच के अंदर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर इस वॉच को आप चेकआउट कर सकते हो। ये वॉच अभी आपको फ्लिपकार्ट के ऊपर टू फोर डबल नाइन की देखने को मिल जाएगी, तो फटाफट चेकआउट कर सकते हो। तो यही थी आज की वीडियो। होप करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। तो मिलता हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।